हे वाईटी बियांस की हल चाल वेलकम बैक टो दुच्राव दोसों वाईटी भारत पर आज हम बात करने वाले है कश्मीर के बारे में कश्मीर जो भारत के सबसे खुबसूरत हिल स्टेशनों में से एक है धर्ती का स्वर्ध भी कश्मीर को कहा जाता है इस साल इतने जादा ट्रैवल कर रहे हैं और अपने लाइफ के सबसे बहतरीन पलों को बिता करके अपनी लाइफ फुटेज वहां से बेजते हैं जो वाईटी भारत पर आप लगातार देखती भी रहते हैं अगर आप इस पैकेज को बुक करवाना चाहते हैं तो वाईटी भारत पर मैं आपको व विजिट कर सकते हैं तो आईए सबसे पहले आपको वज़े बताते हैं कि कश्मीर क्यों खास बना हुआ है इतना ज़ादा टूरिस्ट क्यों महाँ पर जा रहा है क्या ऐसी खास बाते हैं कश्मीर के बारे में एक एक करके सब कुछ आपको बताऊंगा साथ में आप कश्मीर के नजारे भी लेते चलिए YT भारत के साथ और दोस्तों अगर आपने YT भारत चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इतने ज़ादा इंटरस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो को देखना अगर लगातार चाहते हो तो भाई सबसे पहले सब्सक्राइब करना नीचे राइट रंग का सब्सक्राइब बटन आ रहा है साथ में लगा बेलाकिन को क्लिक करना और को सलेक करना ताकि जितने भी आगे वीडियो की नॉटिफिकेशन आ रही है न वो तुरंत आपको सबसे पहले फ्री आप कॉस्ट मिल जाए पुराने सारे 300 वीडियो देखना चाते हो इंडिया की सभी हिलिस्टेशन ट्रावल डेस्टेशन का तो जाकर के वाईटी भारत को सर्च करें यूट्यूब पे और जाकर के अपने मन मताविक वीडियो को देखो और इंजॉय करो चलिए अब बात करते हैं कश्मीर के बारे में दोस्तो आर्टिकल 370 हटने के बाद कश्मीर की तो अब पूरी काया पलट हो चुके है टरिस्टो का लगबग सफाया हो चुका है और कश्मीर इंडिया के सबसे फेवरेट हिल स्टेशन और डेशनेशन में से एक हो चुका है और वो कहावज जो हमेशा से थी न कि अगर धर्ती पर कहीं स्वर्ख है तो यहीं है यहीं है यहीं है यह अब पूरी तरह से साबित होता आ रहा है कश्मीर के लोकल लोगों को भी बहुत बेनेफिट मिला है के साथ जाना चाहते हो फैमिलीज के साथ जाना चाहते हो हरीमून पर जाना चाहते हो कश्मीर बहुत ही फेबरेबल इस ताइंग प्लेस डेस्टेशन बना हुआ है और स्नोफॉल लवर की बिलेवर मैं आपको बतायता हूँ कि मार्च में 22-23 मार्च को तो वहाँ पर स्नोफॉल होने की संभावना है कश्मीर के गुलमर्ग, सोनमर्ग और पहलगाम में इसके बाद भी जो स्नोफॉल होती है वो लगबग अप्रेल एंड तक आपको गिरी हुई मिल जाती है गुलमर्ग, सोनमर्ग, पहलगाम अगर आप हिली स्टेशन पे जाते हैं तो आप इंजॉय कर सकते हैं इसके साथ साथ अगर मैं गुलमर की खास करके बाद करूँ तो इसनोफॉल स्पोर्स एक्टिविटी के मामले में गुलमर का पुरी दुनिया में नाम है वहाँ पर सेकेंड वर्ड का सबसे हायस गंडोला केबल का आप राइड है जिसको जा करके आप इंजॉय कर सकते हो जिसमें दो लेवल होते हैं फर्स्ट और सेकेंड लेवल और सेकेंड लेवल आपका लगबग अप्रेल के अंदर खुलेगा जहां पर आप जब जाओगे न तो आपको दुनिया से अलगे एक्सपेरियंस होने वाला है यह यकीन आप माल लीजें दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं कि कश्मीर में वहाँ की होस्पेटाइटी के बारे में आपको बतायता हूँ एक से एक होटल खुल गए है आप अगर थ्री स्टार होटल की बात करो फाइस स्टार होटल की बात करो तो सारी सुवधाएं आपको मिलेंगी और इन में लगातार और बढ़ोतरी होती जा रही है कनेक्टिवडी के मामले में अगर मैं कश्मीर की बात करूँ तो train से जुड़ावा है, flight से जुड़ावा है, air से जुड़ावा है, bus से जुड़ावा है, जैसा भी जाना चाहो, जा सकते हो, अब बात कर लेते हैं, कई सारे वीवर यह पूछ रहे थे कि अगर मैं वैशनो देवी मा के दर्शन करने की बात, अगर कटरा से कश्मीर जाना च होते हैं और हम बात करें कट्रा से श्री नगर के दूरी तो लगबग 240 किलो मिटर है जो आपकी बाइर रोड ट्रेन या किसी से भी आगर आप करेंगे एर को छोड़ करके तो लगबग 6-8 घंटे के बीच में ये ट्रेवल डूरेशन आपकी होती है और आप इसली श्री नगर कि कश्मीर के पैकेज जो है अगर हम अधर इंडिया के बात करें अगर अधर जो टूरिस टेशनेशन है जैसे केरला हो गया गोवा हो गया हिमाचल के हो गए उसके कंपेरें बात करें तो जितनी फैसलीटी कश्मीर में मिलती है उसके इसाब से समर के लिए भी मैं बात करू पैसा वसूल होता है जब आप कश्मीर जाते हो तो कश्मीर एक बार लाइफ में जरूर हो करके जाना ये मेरी बात गांट बांद लो और अगर आप कश्मीर हो करके आए हो वाईटी भारत के वीवर सब्क्राइबर हो तो अपना कमेंट वाईटी भारत पर अभी ठोक दो हूँ क्योंकि बहुत सारे मेरे विवर्स हरीमून पैकेज ले करके जा रहे हैं और इतना ज़ादा इंजॉय कर रहे हैं वह आप आईटी भारत के कश्मीर के बहुत सारे वीडियो में और आटमेटिकली देखते वे आ रहे हैं आज भी आप देख रहे तो मिलता हूँ आपको आगे मैं बताने जा रहा हूँ कश्मीर का एक टैकेज जो बाइटी भारत के वेरिफाइड ट्रेवल पार्टनर ने प्रोवाइड कर रहे हैं इस पैकेज को खास करके समर में लांच किया गया है इस पैकेज को आप बुक करवा सकते हैं वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में दिये गए नंबर पर कॉल करके आप संपर्द करिए बुक करवाईए हो करके आईए इससे जड़े कोई भी सवाल है तो आप उपर दिये वे ट्रैवल कंप करने लगे हो दोस्तों हम आगए है वीडियो के सेकंड पार्ट में जो बहुत ही इंटरस्टिंग होने वाला है इसमें आपको मैं कश्मीर का पैकेज बताने वाला हूँ जो फर्स्ट अप्रेल से लेकर के 30 जुन के बीच में वैलिड है उसके साथ सता आपको कॉस्ट भी ब के लिए भी है कोई अलग से फैसलिटी नहीं है आप इंजॉय कर सकते हैं और मैं आपको एक जान करेड़ दिना चाहता हूं कि सबसे जादा हनीमून कपल इस साल मनाली के बाद कश्मीर ही गए है इतना सेफ एंड सेक्यूर है अगर आप प्लान बना रहे हैं तो मनाली से बह कर रहे है तो हनीमून के लिए खास करके आप काश्मीर जरूर हो कर के आएं आएगे दोस्तों आपको चालू करते हैं स्टेंडर के मिलेगा होटल ट्राइडन के अंदर विला में सोन मर के अंदर नो इस्टे मिलेगा आपको, शीनगर से चलेंगे, सोन मर घुम करके वापस शीनगर आ जाएंगे, उसके बाद पहल गाम में होटल स्पैरो और हाउस बोट जो आपको शीनगर मिलेगी, वो आपको मिलने वाली है, लेक आफ क्राउन हाउस बोट या इस है सिमि वाले हैं, दोस्तों, सीजन के ये रेट है, नौन सीजन में ये कम हो जाते है, अगर आप मेरे पिछले पैकेजिस को देखेंगे, तो फोर नाइट, पाइडेस के पैकेजिस हैं, और सीजन में उसका रेट है, आट यार दो सो पचास रुपे पर पर सन, यहाँ पे आपको मै पर कपल का रेट बता रहा हूँ, 29,000 रुपे, ये पैकेज स्रीनगर से स्टार्ट होगर के स्रीनगर पे खतम हो जाता है, इसलिए इसमें कोई भी फ्लाइट या ट्रेन की टिकट इंक्लोडिड नहीं है इस कॉस्ट में, डिलक्स पैकेज थर्टी सिक्स थाउजन का है, सू या ट्रेन से, जहां भी आप पहुंचेंगे आप बता दीजेगा, मैं आपको फ्लाइट के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, आप एराइवल करेंगे श्रीनगर एरपोर्ट पे, वहाँ पर आपको हमारा रिप्रेजेंटेटिव जा करके पिक अप करेगा, पिक अप करके ड गर्णन अफ लव, चश्मा शाही, दर रॉयल स्प्रिंग, आप इसे एंजॉय करिए, इवनिंग में वापस आ जाएए, श्रीनगर होटल के अंदर अपने, और ओवरनाइट स्टे करिए, इस होटल के अंदर, यह आप पढ़ सकते हैं, यह फीचर है इस दिन घूमने के लि गुलमर्ग है, और गुलमर्ग के अंदर बहुत-बहुत सारी स्नो स्पोर्स एक्टिविटी होती है, आजकल तो वहाँ पर गेम्स भी चल रहे हैं, गेम्स का आयूजन किया गया है, पर्धान मंत्री नरिन मोधी जी ने उसका अगटन किया है वर्चुली, तो वहाँ पर आ आप अपनी कॉस्ट पर इंजॉय कर सकते हैं, आई आप आपको बतायते हैं इसके बारे में, शीनगर, गुलमर्ग और शीनगर, ये साइटर होने वाला है, ब्रेकफास्ट आप करेंगे इस दिन, निकल जाएंगे गुलमर्ग की साइट पर, उसके बाद आप चेक-इन करें तनमर्क, गॉल्फ कोर्स, जैजै लक्षमी मंदिर, वालनट फिल्ड, राइस फिल्ड, ये सब जगे आप घूम सकते हैं, इसके बाद आपको मैं बतायता हूँ, डे थ्री के बारे में क्या इक नरी है, डे थ्री में आप श्रीनगर से चलेंगे, पहलगाम पहुँचेंगे और उसके बाद, आप वहाँ पर जाके ब्रेकफास्ट करेंगे, और ब्रेकफास्ट करने के बाद आप निकल जाएंगे, पहलगाम, पहलगाम की आत्रा आपकी लगबग 95 किलोमेटर की आत्रा है, 2400 मेटर अबाओ है सी लेवल से, टाउन ओफ पहलगाम, विलेज औफ शेफ गुमने के लिए पहलगाम के अंदर, हाइलाइट्स क्या-क्या है, सेफरान वैली, मटन मंदिर, बैट फैक्टरी, एपल वैली, लीडर रिवर, अवंतिपुरा, रुइन्स, राफ्टिंग पॉइंट, यह सब जगह आपको ले जाया जाएगा, इस दिन आई अब चलते हैं रिजॉर्ट के चारो तरफ, बहुत सारे प्लेसिस हैं इंटरस्ट के, जैसे बाइसरान, बेताव वैली, चंदनवाडी, आडू, यहाँ पर आप पूरी तरह से इंजॉय कर सकते हैं, यहाँ पे आप लोकल यूनियन कैप को भी हार कर सकते हैं, पोनी राइट कर सकते हैं प्रेकफास्ट करने के बाद, श्री नगर के लिए आप निकल जाएंगे, विजिट करेंगे, हिस्टोरिकल प्लेसिद जैसे हजरत बल, शंकराचारे टेंपल, जामा मस्जित, परी महल, इन सब जगहों पर आप जाएंगे, और इसके बाद, यह थोड़ी से स्पैलिंग में श्री के ठीक कर देते हैं, इन्जॉय करेंगे, एक घंटे की शिकारा राइट, डल लेक में, जो बिल्किल कॉंप्रिमेंटरी है, कोई चार्ज आप से नहीं लिया जाएगा, उसके बाद, डे सिक्स की बात करतेते हैं, श्री नगर से सोन मर्ग, जिससे सोना मर्ग के नाम से बिजनायता है, इस दिन फुल डे का आपका टूर होगा, सोन मर्ग का 87 किलोमेटर है, श्री नगर से, तीन घंटे की जरनी है, ठाइसो मेटर अबाव है, सी लेवल से, और बहुत कुछ है गोमने के लिए यहाँ भी, हाइलाइट्स आपकी है, सिंद रिवर, एपल वैली, फ कॉल करिए, पैकेज बुक करवाईए, अगर बुक करवाना चाहते हैं, आपको अच्छा लग रहा है, और उससे पहले पूरी जानकारी आप हासिल कर लिए, हो सकता है, मुझसे एक पॉइंट कुछ उपर नीचे हो गया हो, तो उसको आप इग्नोर करिएगा, पूरी डिट ब्रेकफास मिलेगा सुबह सुबह, और ब्रेकफास करने के बाद श्रीनगर एयरपोर्ट पे आगपा ड्रॉप कर दिया जाएगा, इस पैकेज की कॉस्ट में क्या-क्या इंक्लूडिड है, अकुमेडिशन फैसलिटी, वन, डबल, शेरिंग रूम, ट्रांसपोर फैसलिट फैसलिटी, म.A.P. प्लान के बेसिस पे ब्रेकफास दिनर आग को प्रवाइड किया जाएगा, शिकारा राइट कॉम्प्रिमेंटर रहेगी, इस पैकेज में जो भी मैंना को चार्ज उपर बताये थे, स्टार्टिंग वीडियो को इसमें सारे टेक्सेस इंक्लूडिड है, पिकप ड्रॉप आपको मिलेगा श्रीनगर एयरपोर्ट से, ये टॉक टेक, इसमें टूर में ये कॉस्ट में एक्स्क्लूडिड है, वो आप देख लीजे, ट्रेन फियर, एयर फियर, एनी मिल जो इसमें नहीं बताया गया, एक्सपेंस, टेलीफोन कॉल्स, लॉंड्री, लिकर, एक्सेटरा, गाइड, एंट्रेंस, पीस, डूरिंग साइट, ये सब चीजों की कॉस्ट इसमें इंक्लूडिड नहीं है, पेमेंट पॉलसी ये रही, कैंसलेशन पॉलसी ये है, और बुकिंग कराने के लिए मैंने बताई दिया वीडियो के टाइटल में जाकर क्या बुक कर सकते हैं, उमीद करता हूँ दोस्तों आपको ये पैकेज अच्छा लगा होगा और आप भी अपनी लाइफ की सबसे अच्छी मेमरी को कैप्चर करने के लिए कश्मीर घूमने का प्लान जरूर बनाएंगे, मिलते हैं वाईटी भारत के इस रगे बहुत ही अगले और इंट्रस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत दोस्तों, नमस्कार सब्सक्राइब कीजिए वाईटी भारत चनल को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लिटिस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में